सेंधा नमक, जिसे आम तौर पर वरत में इस्तिमाल किया जाता है क्योंकि वरत में जब दी हम कुछ नमकीन जैसा बनाते हैं तो हमें उसमें नमक की जगए पर सेंधा नमक की ही ज़रुत पड़ती है क्योंकि normal नमक का तो हम इस्तेमाल कर नहीं सकते हैं वरत वगेरा में लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि आखिरकार factories में इसकी making process कैसे की जाती है साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि factories में आखिरकार चूना कैसे बनाया जाता है जी हाँ, हम उसी चूने की बात कर रहे हैं, जिसे लोग आम तोर पर पान में लगाकर बढ़ियां एकदम चाओ के साथ खाना बसंद करते हैं और फिर बोलते हैं, अरे मज़ा आ गया, यह पान खाका है, जी हाँ, वही वाला चूना, तो इसे भी local factory में कैसे त्यार किया जाता ह इसके बारे में हम आपको आज इस वीडियो में बनाएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह factory making वीडियो, दूस्तो चलिए सबसे पहले हम आपको सेधा नमक कैसे बनाया जाता है, इसके process से वाकिफ कराते हैं, इसकी factory process को जानने से पहले हमें यह जान लेना चाहिए कि आखिरकार सेधा नमक कहां से निकाला जाता है, क्योंकि यह कोई product तो होता नहीं है, जो directly factory में बना लिया जाएगा, सेधा नमक खुद में एक raw material होता है, और इसे इसकी खदान से निकाल कर factory में इसका शोधन यानि कि refinement किया जाता है, अगर आप इतना समझ गए हैं तो च पाकिस्तान में पाये जाते हैं, यानि कि पाकिस्तान ही वो जगह है जहां परसेधा नमक निकाला जाता है, और उसे खेवडा salt mine के नाम से जाना जाता है, और ये पाकिस्तान के पंजाब प्रांत मिल्सते थे, अब आपको बता दे कि सेधा के इस पहाड में हजारों की संख करके क्यों तोड़ा जाता है, तो आपको बता दे कि सेधा नमक काफी जाधा मजबूत होता है, और कई वरकर्स इसे छोटे-छोटे टूल या हाथों से तोड़ तो नहीं जख लें, विस्पोर्ट के बाद जब ये अलग-अलग बड़े-बड़े पत्थरों में तूट जा लाएगी, इसके लिए वरकर्स केपैसिटी के हिसाब से इन्हें गुदाम से लाते हैं, और फिर इनके टुकडों को साइस के हिसाब से अलग-अलग कर लिया जाता है, और ऐसा इसलिए किया जाता है, जिससे इनकी प्रोसेस अच्छे से की जा सके, इसके बाद वरकर्स इन् चोटे चोटे बराबर के टुकडों में तोड़ लिया जाता है और इसके बाद इनकी शॉर्टिंग की प्रोसेस की जाती है और ऐसा इसलिए किया जाता है जिससे इसमें मौजूद वेस्ट को निकाला जा सके इसके बाद बारी आती है इनके पीसने के प्रोसेस की लेकिन हाँ, इससे पहले आपको बता दें कि इनके इन ही टुकड़ों को पैक करके मार्किट में भेज दिया जाता है जिने टुकड़े चाहिए, वो टुकड़े ले लो अब देखी, ये मशीन इन टुकड़ों को कुछ समय में पीस कर पाउडर में बदल देती और दूसरी तरब से निकाल देती जहां पर इनहें कलेक्ट कर लिया जाता है और फिर इनहें पैकिंग के लिए भेज दिया जाता है अब आपको बता दे कि इनहें पैक करने के लिए मशीन के अलावा वर्करज से भी पैक करवाया जा सकता है वैसे ऐसा तब किया जाता है जब सेंधा नमक की quantity ज़ादा होती वर्करज के द्वारा packing process में सेंधा नमक को 200 ग्राम के packet से लेकर 1 किलो ग्राम के packet में पैक किया जाता है अगर हम packing machine प्रासिस को देखें तो सेंधा नमक को पैक करने के लिए एक तरह की सेंधा सॉल्ट पैकिंग मशीन का इस्तिमाल किया जाता है। वहीं ये खाने में काफी जादा अच्छा होता है, इसके खाने से हेल्थ भी काफी अच्छी रहती है और हमारी बोडी में कई तरह के इसके फायदे भी होते हैं। लेकिन जादा खाने से इसके नुकसान भी होते हैं जरा समलके हां। वैसे सेन्हा नमक के factory process के बारे में तो आपने जान लिया है लेकिन खाने वाले चूने के factory process के बारे में जानना अभी बाकी है और ये जरूरी है और आपको पता है कि इसका इस्तिमाल खाने में किया जाता है और इसके बारे में तो ये कहा जाता है कि भाई साब ये तो हट्डियों को पीस कर बनाया जाता है चलो आज देख लेते हैं कि इस बात में कितनी सचाई है और कितना दम है जानेंगे इसकी factory process के बारे में तो चली आपको ले चलते हैं सीधा चूना बनाने वाली factory में वैसे चूने यानि कि जिसने हम lime भी कहते हैं सबसे पहले इसके process में इसके raw material को लिया जाता है जो की बड़ी-बड़ी खदानों से निकाला जाता है अब आपको बता दें कि इस दुनिया में कई जगहों से चूने के raw material को निकाला जाता है अब आपको ध्यान दिला दें कि चूना बनाने का raw material limestone और coal होता है और इन दोनों से चूना बनाया जाता है प्रांस्पोर्ट की हम से इस raw material को खदानों से factory में लाया जाता है जो बड़े बड़े मजबूत पत्थरों के रूप में होता है इसके बाद इसकी unloading की जाती है और फिर इन बड़े बड़े पत्थरों को workers की help से चोटे चोटे पार्ट में तोड़ा जाता है जब इने चोटे टुकडों में तोड़ लिया जाता है तो इनकी आगे की process की जाती है अब आपको बदा दें कि खाने के चूने को बनाने वाला raw material मजबूत पत्थरों के रूप में होता है इसकी process करके इसे मुलायम बनाया जाता है इन बड़े बड़े लाइम स्टोन के टुकडों को चोटे चोटे टुकडों में करने के बाद कोल के टुकडों को भी इसी size में तोड़ लिया जाता है अब इसके बाद बारी आती है लाइम स्टोन और कोल के टुकडों को आपस में mix करने की इसके लिए machine का भी use किया जा सकता है और workers के द्वारा भी इस काम को किया जाता है इसके बाद इसे मिलाने के बाद factory में बनी एक तरह की भठी में इस mixture को डाला जाता है जिसका temperature करीबन 800 degree Celsius के आसपास होता है इसके बाद इसे करीबन 3 दिन तक गर्म किया जाता है और आपको बत मिक्षर को बड़ी सी shorting छन्नी की help से इसमें मौझूद कोल की राख और इसके small particles को अलग कर लिया जाता है और फिर हमें lime के fresh टुकडे मिल जाते हैं अब आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस mixture से तीन तरह के चूने की quality मिलती है जिसे अलग-अलग कर लिया जाता है और ये conveyor belt की help से machine के अंदर चला जाता है जहां पर machine इसकी पिसाई करती है और आपको बता दें कि पिसाई के बाद इस process में कई step से इसे गुजारा जाता है जिसमें पहले step में इसे महीन टुकडो में बदला जाता है और फिर इसे दूसरे step में भेजा जाता है जहां पर hydrate machine की help से इसे और महीन किया जाता है और इसमें इसकी quality को भी maintain किया जाता है और आपको बता दें कि इस factory में कई hydrated machine लगी होती है जो चूने की quality को maintain करती है और इस तरह कुछ process के बाद चूने के ये टुकड़े powder में बदल जाते है अब इनकी testing process भी कर ली जाती है और जिससे पता चल सके कि इनकी quality किस level की है फिर इन्हें बड़े-बड़े बोरी के bags में भर लिया जाता है और फिर इनका वजन किया जाता है इसके बाद इन्हें market में भेज दिया जाता है जहां से आप इन्हें खरीद कर पान में लगाकर बढ़ियां से एकदम खाते हैं वैसे इसके लाव भी खतम हो गया है वैसे इसे खाया जाता है ये तो आप अच्छे से जानते हैं लेकिन इसका जादा इस्तिमाल नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे body को हो जाता है नुकसान और आज के समय चुना जादा तर खाने के लावा दूसरी चीजों में भी use किया जाता है इसमें calcium carbonate ह होता है जो हमारी body में calcium की quantity को बढ़ाता है वैसे उम्मीद करता हूँ कि सेधा नमक और खाने वाले चुने को बनाने के process तो आप जानी गए होंगे इसके लाव आपके मन में इसे लेकर कोई भी सवाल है तो आप हमसे जरूर पूछिए और इसी तरह के दूजरे product की factory making process के ब comment करके बताई मिलते आपसे एकले वीडियो में बबाई